Gaming videos का स्टाइल अब चेंज हो रहा है। ऑडियंस अब पक जाने लगे हैं ओवरली फैंसी gaming videos से, जहां पर गेमिंग से ज़्यादा एडिटिंग्स भरे पड़े हैं, just to grab the attention span of that audience, जिनका अटेंशन स्पैन बहुत ज़्यादा ही कम है।
Alright, so yo what's up YouTube, welcome back to our channel. And आज की वीडियो में हम पता नहीं क्या करने वाले हैं, क्योंकि आज मेरा मन कर रहा है थोड़ा सा ना रैंट करने का। तो रिसेंटली निश्चय भाई ने, मतलब मुझे ऐसा expected
This is a two hundred fifty million dollar private island.
Ajju भाई, अज्जू भाई, अज्जू भाई, सारी जगह आजकल यही नाम छाया हुआ है यार। और ये रहा मेरा मौसमी वाला चैनल। तो यार जब भी मैं स्ट्रीम करता हूँ मेरे को चैट एक ही चीज बोलती है, अज्जू भाई के फेस के ऊपर रिएक्शन दो।
बचपन में जैसे बाकी बच्चे गेम खेलना शुरू करते हैं, मैंने भी वैसे ही गेम खेलना शुरू किया था, किसी एक को देखकर कि हाँ वाह ये तो गेम खेल रहा है, वाह क्या कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, पीसी के सामने लैपटॉप के सामने बैठकर वाह आई जी आई खेल रहा है, वाह मज़ा आ रहा है। मैं तो गेम पर फोकस हुआ करता था एंड कुछ वैसे ही मेरी गेमिंग जर्नी शुरू हुई है एंड I believe कि तुम्हारा भी कुछ ऐसे ही हुआ होगा। पर उसके बाद जब हम बड़े होते गए हमें पता चला कि यूट्यूब पर भी गेम्स चलते हैं और यहाँ पर भी गेमिंग वगैरह डाला जाता है, गेम प्लेस डाले जाते हैं और यहाँ पर देखने में बहुत मज़ा आता है। तो हमने धीरे धीरे यूट्यूब को अपना गेम खेलने का प्लेटफॉर्म बना लिया इनडायरेक्टली, क्योंकि जब हम खुद गेम खेल रहे होते हैं तब तो हम खुद ही गेम खेल रहे होते हैं, चाहे वो पीसी पर हो, लैपटॉप पर हो, फ़ोन पर हो। लेकिन जब हम खेल नहीं पाते और हमें लगता है कि हम दूसरों को देखकर मज़ा लेना चाहते हैं, तब हम यूट्यूब पर आते हैं और तब हम गेम देखते हैं। और इनडायरेक्टली ये हमारे लिए भी एक गेम खेलना ही होता है, क्योंकि अनजाने में अब हम उस गेम पर इन्वॉल्व होना शुरू हो चुके हैं और अब हमें उस गेम पर इंटरेस्ट आना शुरू हो चुका है। अब हम उस गेम को देख रहे हैं गेम की वजह से, हमें पता लगाना है कि इसके बाद होना क्या है, इसके बाद कौन सा मिशन आएगा, कैसे हम यहाँ से निकलने वाले हैं। हम पूरी तरीके से इमोशनली जुड़ चुके हैं उस गेम के साथ। लेकिन ये कहानी बस दो हज़ार उन्नीस और बीस तक ही चल पाई, क्योंकि उसके बाद जो ट्रेंड शुरू हुआ गेमिंग को भी हम लोगों ने एडिटिंग से भरना शुरू कर दिया। Now see, मैं यहाँ पे बस फैक्ट प्रेजेंट कर रहा हूँ और मेरा यहाँ पे किसी को डिसरेस्पेक्ट करने का कोई इरादा नहीं है, बट the reality is आज के जो सारे बच्चे हैं वो गेमिंग के बजाय एडिटिंग को देखकर बड़े हो रहे हैं। बस अटेंशन को ग्रैब करने के लिए गेमिंग का नाम देकर उसमें फालतू की चीज़ें डाली जा रही है एडिटिंग के थ्रू, जहाँ पर टेन परसेंट गेमिंग और नाइन्टी परसेंट फैंसी एडिटिंग दिखाया जाता है। तो पोस्ट कोविड जब शॉर्ट्स एंड रील्स का बहुत क्रेज बढ़ने लगा, तब लोग एक्चुअली में अटेंशन अपना गिराने लगे और इसी चक्कर में गेमिंग वीडियोस बहुत ज़्यादा बदल गए। Everybody started fast pace editing just to catch your attention. Now normally क्या हो चुका है कि आजकल के बच्चों के अटेंशन स्पैन बहुत ज़्यादा गिर चुके हैं, इसी वजह से उनको बनाए रखना एक वीडियो में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है अगर आप बहुत ही फैंसी तरीके से एडिटिंग ना करते हो तो। एंड that's why लोग शॉर्ट फॉर्म कॉन्टेंट के फास्ट पेस वाली एडिक्शन को लॉन्ग फॉर्म कॉन्टेंट में भी लाकर लोगों की अटेंशन ग्रैब करने पर लगे पड़े हैं। और ये ट्रेंड और ज़्यादा तब से शुरू हुआ जब से मिस्टर बीस्ट बहुत ज़्यादा ग्रो करने लगे, उनका क्रेज बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा। मिस्टर बीस्ट जैसा फास्ट पेस एडिट आज यूट्यूब पे हर कोई कर रहा है, जहां देखो fancy text, animation, graphics too much just to catch the attention. बस चलो कुछ थोड़े बहुत एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ।
In today's video, we're gonna be giving away a private island. We're gonna be Driving a Tesla off a cliff.
Alright, so what's up YouTube, welcome back to our channel and today we're gonna react to funny funny memes. आओ memes देखते हैं, let's go.
Now see, there's nothing wrong with the overly edited videos और gaming videos, but the point is हर कोई अब रिटेंशन के पीछे ही दौड़ना शुरू कर चुका है। एंड my point is कि अब ये बहुत दिनों तक नहीं चलने वाला है। और कुछ लोगों को एक्चुअली लगता है कि अगर हम इतनी तगड़ी एडिटिंग ना करें तो हमें व्यूज़ कैसे मिलेंगे, लोग हमें वाहवाही कैसे देंगे, अरे भाई तगड़ी एडिटिंग किया है, भाई क्या एडिटिंग किया है यार, रिटेंशन कैसे मिलेगा। तो let me show you something. Gamer Fleet का नाम तो सुना ही होगा। गेमर फ्लीट तीन तीन चैनल को मेंटेन करता है। गेमर फ्लीट है, not gamer fleet है, अंशु बीस्ट है। इन सभी चैनल्स पर वो long long game play videos upload करता है। अगर सब कुछ रिटेंशन का ही game होता तो क्या पचास पचास मिनट का वीडियो बनाने के बाद, जिसमें बहुत तगड़ी एडिटिंग तो कुछ है ही नहीं, बस नॉर्मल सी कमेंट्री के साथ game प्ले कर रहा है, जिसमें बस game प्ले पर फोकस किया जा रहा है, उन पर हर रोज़ इतने व्यूज़ आते या फिर एक कॉन्सिस्टेंटली जो व्यूज़ आ रहे हैं वो व्यूज़ आते नहीं। कुछ प्रोफेशनल फॉरेन वीडियो एडिटर्स खुद ये बात कह रहे हैं, उनकी बात सुनो एक बार।
I would definitely say that the retention style of editing is catered more towards like a younger audience, right? I feel like an older audience, you know, people who are more into their late twenties, early thirties and above, we're more into content that is more slower paced, right? We're not really into all those flashy effects that change scenes every two seconds or change every three seconds. We're more looking for something that we're able to connect to on a more spiritual level.
I am guilty of doing retention video editing. I used to do it all the time on my other channel.
Now problem है क्या ओवरली एडिटेड वीडियोस के साथ? Number one, less connection with your audience which decrease your brand value. YouTube जब शुरू हुआ था उसका मेन इंटेंशन ही था कि एक इंसान अपना एक वीडियो बनाएगा जिसके थ्रू दूसरा इंसान उससे कनेक्ट कर पाएगा, इसलिए नहीं कि वो कितना ज़्यादा तगड़ा एडिटिंग करेगा और उससे आकर दूसरे देखेंगे और क्लैपिंग करेंगे। और टू बी ऑनेस्ट ये आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा कम हो चुका है एंड बोल सकते हो कि ख़त्म होने के कगार पर है, क्योंकि आजकल लोग बस फोकस करते हैं कि मैं अपनी वीडियोज़ को कैसे भी तगड़ा एडिटिंग कर दूँ, क्योंकि कोई भी इंसान, कोई भी क्रिएटर आज ये फोकस नहीं करता है कि मेरी कम्युनिकेशन स्किल कैसी है। कुछ लोग जिनको बात तक नहीं करनी आती है वो बस कैमरे के सामने आके कुछ भी ऐसे नॉर्मली बोल के चले जाते हैं, जो भी उनके स्क्रीन के सामने लिखा हुआ रहता है वो बस पढ़ देते हैं उसको और अच्छे से तगड़ी एडिटिंग कर देते हैं ऐसे कि उनका वो सभी चीज़ें ना वो बिल्कुल चला जाता है। लोगों को लगता है कि अरे यार ये इंसान कितनी तगड़ी एडिटिंग करता है, लोगों का फोकस ही चला जाता है वहाँ पर। ना तो उसके साथ उन इंसान का, उन ऑडियंस का कुछ कनेक्शन बिल्ड होता हो पाता है, ना उसकी स्पीकिंग या फिर उसका कुछ इनर स्किल डेवलप हो पाता है, क्योंकि अब तो सब कुछ छिप जाता है ना, everything can actually be edited. Actually में जो रिलेशनशिप बिल्ड कर सकते थे अपनी ऑडियंस के साथ वो करते ही नहीं हो। शुरू से यूट्यूब ऐसा ही था, जब भी कोई वीडियो बनाता था तो वो डायरेक्टली हार्ट टू हार्ट बात करता था, नॉर्मली बात करता था कैमरे के सामने बैठकर, और ऐसे ही लोगों के साथ कनेक्शन बिल्ड हो पाता है नॉर्मली। लेकिन ये चीज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो रहा है। अब मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि टोटली एडिटिंग करना बंद कर दो या फिर overly edited contents are not good, but कुछ कुछ केसेस में ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, स्पेशली तब जब आप टोटली रिलाई कर जाते हो इस पर कि मुझे तो बहुत तगड़ी एडिटिंग करनी है, सो I don't care. इसका एग्जाम्पल कुछ ऐसे दिया जा सकता है कि मान लो कि तुम किसी एक इंसान के साथ पहली बार मिलने जा रहे हो, डेट पर जा रहे हो, उसको तुम कॉफ़ी शॉप में अगर बुलाओगे, किसी कैफ़े में बुलाओगे, तो वहाँ पे शांति से दोनों बैठकर आपस में बातचीत कर सकते हो, कनेक्शन बिल्ड कर सकते हो, दोनों एक दूसरे को जान सकते हो अच्छे से। लेकिन वहीं पर अगर तुम दोनों अपने फर्स्ट डेट पर किसी क्लब में जाओ और वहाँ पे फैंसी लाइट्स, जो तगड़े तगड़े लाइट्स होते हैं, बहुत ब्लिंक करते हैं, जो कलरफुल लाइट्स होते हैं, साउंड सिस्टम बहुत ज़्यादा तेज़ साउंड वगैरह, बहुत नॉइज़, ऐसी जगह पर जाकर क्या तुम दोनों आपस में रिश्ता बिल्ड कर सकते हो? क्या दोनों एक दूसरे को जान सकते हो अच्छे से, कनेक्शन बिल्ड कर सकते हो? मज़े तो बहुत कर सकते हो, वहाँ पे डांस कर सकते हो, पार्टी कर सकते हो, बट क्या दोनों आपस में कनेक्शन बिल्ड कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। And that's the similar scenario here. दूसरा प्रॉब्लम यह है कि इसमें बहुत टाइम लग जाता है, जो कि कई बार आप दे नहीं पाते हो because you have other work too. जब भी कोई एक नया यूट्यूबर या गेमर आता है, वो कभी भी ये नहीं करेगा ना कि एक घंटा दो घंटा मैंने वीडियो रिकॉर्ड करने में दिया, उसके बाद पाँच छः घंटा सात घंटा या एक पूरा दिन दे दिया उसको एडिट करने में। ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि उसको पढ़ाई का काम रहता है या फिर वो कहीं और जगह काम करता है, उसको सभी कुछ मेंटेन करना पड़ता है। So it's not actually possible कि आप टाइम दे पाओ, और इन सब एडिटिंग्स में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है। सो काइंड ऑफ ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है फॉर the beginners, क्योंकि उनके लिए सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम हो जाती है कि वो ना तो पैसा देखकर किसी को रख भी सकते हैं, क्योंकि उनमें उनका पैसा बहुत ज़्यादा लग जाएगा और उतना पैसा उनके पास होता नहीं है कि वो पहले ही आकर एक टीम बिल्ड कर ले और वहाँ पे अपने वीडियो एडिटर रख ले और उसको पैसा दे दे। जिस लेवल का एफर्ट चाहिए होता है ऐसे टाइप के वीडियोस में, वो ज़रूरी नहीं है कि उनके पास वो स्किल हो कि वो इनको एडिट कर ले उस तरीके से। और अगर वो सोचे कि अपने लिए वीडियो एडिटर रख ले तो बहुत ज़्यादा हाई चार्ज लेते हैं वीडियो एडिटर्स आज के टाइम पे, वो पे करना पॉसिबल नहीं हो पाता। The third and the biggest problem जो आज के टाइम पे लोग बहुत इग्नोर कर जाते हैं, जिसकी वजह से उनको एक्चुअली में कोई बेनिफिट नहीं हो पाता है, वो होता है कि वो मैक्सिमम यंग ऑडियंस को टारगेट करने के पीछे भागते हैं, जिसकी वजह से इतना फैंसी एडिट करना पड़ता है, जिसकी वजह से इतना स्ट्रॉन्ग फास्ट पेस वाली एडिटिंग की जरूरत पड़ती है। यंग लोगों का परचेजिंग पावर बहुत कम होता है, इसलिए आपको उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपकी ऑडियंस जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं मानी जाएगी, क्योंकि आपके ऑडियंस के पास खरीदने का वो जो क्षमता है वो बहुत कम है। और ऐसे टाइप के गेमिंग वीडियोस जिनको और ज़्यादा फनी बनाने के लिए और ज़्यादा तगड़ी एडिटिंग की जाती है, ये मैक्सिमम बच्चों को ही टारगेट किया जाता है, जिससे आप शायद थोड़ा बहुत उनका अटेंशन तो ग्रैब कर लो, लेकिन आपको अल्टीमेटली कोई बेनिफिट नहीं मिलने वाला है उनसे। जो लेट ट्वेंटीज़ के लोग होते हैं या फिर अर्ली थर्टीज़ के लोग होते हैं, जिनको थोड़ा स्लो पेस पसंद होता है, वो सुनना पसंद करते हैं लोगों को। लाइव स्ट्रीम से उठाकर मैंने डाल दिया, अपना लाइव स्ट्रीम किया दो तीन घंटे का, वहां से क्लिप्स उठाकर उनको मर्ज करके कॉम्बाइन करके एक अच्छा सा क्लिप बना के डाल दिया। ये सब दिन नहीं रहे भाई। गेमर फ्लीट को देखो, मिथपैट ने एक नया गेमिंग चैनल खोला है, उसको देखो। लॉन्ग गेमिंग वीडियोज में अटेंशन ज्यादा देते हैं लोग, अगर आप उनका अटेंशन ग्रैब करना जानते हो, अगर आप में वो काबिलियत है कि आप game game पर घुस सको, तो वो आपको डेफिनेटली देखेंगे। You have to think once कि ट्रिगर्ड इंसान जो एक टाइम पे बहुत ज़्यादा फैंसी एडिट वाले गेमिंग वीडियोस बनाया करता था, दस बारह मिनट का एकदम फुल फनी वीडियोस हुआ करता था, जहाँ पे वीडियो का एक भी सेकंड ऐसा नहीं लगता था कि उसने एडिट नहीं किया है, पूरा का पूरा एडिटेड वीडियो हुआ करता था। लेकिन अब वो पूरा का पूरा गेम प्ले वीडियो डाल रहा है, game पर ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहा है एंड लोगों को भी मज़ा आ रहा है। वाई?
Just because कि यही चीज़ लोग चाहते हैं। एक्चुअली आपका वीडियो जितना सिंपल रहेगा, जितना स्लो रहेगा, जितना अच्छे से आप चीज़ों को एक्सप्लेन करोगे, उतने अच्छे से हर एक किस्म के लोग आपके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। एक तीस साल का, चालीस साल का इंसान भी आपको देख पाएगा। उससे आप अगर फैंसी एडिट कर दोगे ना तो उससे आप शायद बच्चों को तो अट्रैक्ट कर लो, लेकिन बड़े आपके वीडियोस को देखकर उनको मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि उनके ऊपर से चला जाएगा यार। वो उतना फास्ट एडिट पसंद नहीं करते हैं, उनको अच्छा लगता है कि मैं थोड़ा स्लो पेस वाला वीडियो देखूँ, थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे तरीके से मैं समझ सकूँ, इस तरीके का कोई वीडियो देखूँ। इसी वजह से पॉडकास्ट की डिमांड बढ़ चुकी है। पॉडकास्ट में कोई एडिटिंग नहीं होता है, बस नॉर्मली बातचीत होता रहता है, लेकिन उनमें भी मिलियंस में व्यूज़ आते हैं। वाई? क्या कोई रीज़न है पर्टिकुलरली? क्योंकि मोस्टली जो लोग होते हैं, जो थोड़े मैच्योर लोग होते हैं, उनको पसंद है यही टाइप के videos. So the main conclusion of this video is कि normal game play is the future. मतलब आपको अल्टीमेटली game प्ले पर ही फोकस करना है, ना कि कुछ अलग चीज़ों पर कि यार मुझे फनी चीज़ें डालनी है, मीम्स डालना है, यहाँ पे ये डालना है, हर दो सेकंड में मुझे कुछ ना कुछ नया चीज़ दिखाना पड़ेगा तभी जाके मैं कुछ कर पाऊंगा। नहीं, अगर ऐसा होता तो बहुत सारे लोग ऑलरेडी ऐसा कर रहे हैं, लेकिन सबके हर एक वीडियो में ऐसा नहीं है कि व्यूज़ आ जा रहा है। जस्ट थिंक अबाउट this कि आप पूरे दिन में अगर यूट्यूब स्क्रॉल करते रहते हो और आपको सिर्फ ऐसे टाइप के वीडियोस देखे जहाँ पे बहुत फास्ट फास्ट चीज़ें ऐसे गुजर रही है, एक टाइम के बाद आपका दिमाग ना बहुत ज़्यादा ही तंग आ जाएगा इन सभी चीज़ों से। उसको शांति चाहिए होगी, और शांति और काम और बहुत ही स्लो चीज़ें की रिक्वायरमेंट होगी उस टाइम पे। गेमिंग एक बहुत ही चिल वाली चीज़ होती है यार, इसको एंजॉय करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोग इसको बहुत ज़्यादा फैंसी बनाने के चक्कर में, रिटेंशन ग्रैब करने के चक्कर में इसको इतना ज़्यादा ओवरली एडिट करके दे रहे हैं, जिससे शायद उनको थोड़ा बहुत अटेंशन तो मिल जा रहा है, लेकिन लोग ऑडियंस game पर नहीं बल्कि एडिटिंग पर फोकस कर पा रही है, game को समझ तक नहीं पा रही है। मुझे तो कई बार लगता है कि मैं कौन सा game देख रहा हूँ, क्या हो रहा है, कौन सा लेवल कहाँ पे क्या चला जा रहा है, मुझे कुछ पता नहीं चलता है। सो या I hope तुम्हें समझ आया होगा कि मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी तुम्हारी क्या राय है वो तुम कमेंट में बता सकते हो, और अगर नए आ रहे हो चैनल पर तो ज़रूर से सब्सक्राइब करके जाना और लाइक कर देना वीडियो को अगर डेफिनेटली पसंद आया तो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you, bye, take care, love you.